हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील iOS 18.3 beta 2 Apple ने रिलीज कर दिया है। काफ़ी टाइम के बाद ये अपडेट आया है। क्यों ऐसा है? क्योंकि एप्पल के क्रिसमस के न्यू ईयर के वेकेशन चल रहे थे। जब उनका वेकेशन चलता है तो वो लोग काम नहीं करते और कोई अपडेट पुश नहीं करते। इसलिए हमने देखा कि iOS 18.2.1 भी आया, जिसका वीडियो आप शायद कल देख चुके होंगे, नहीं देखा हो तो चैनल पे मौजूद है। और उसके बाद अब यहाँ पे iOS 18.3 का Beta 2 एप्पल ने रिलीज कर दिया है। तो आइए दोस्तों चेकआउट करते हैं एक एक करके क्या इसके अंदर खास है, क्या नया है, कोई नया फीचर ऐड हुआ है, नहीं हुआ है, क्या है इसके अंदर, सब कुछ जो है एक एक करके चेकआउट करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे अपडेट के साइज के बारे में। तो यहाँ पे अपडेट का साइज आया है 906 MB का। तो 906 MB बहुत बड़ा कोई अपडेट नहीं है, एकदम छोटा भी नहीं है। हमने देखा था 18.2.1 जो है वो 500 MB के आसपास आया था, तो ये उससे थोड़ा बड़ा है, 906 MB का अपडेट है। ठीक है, डिसेंट साइज का अपडेट है। अपडेट से पहले 18.3 ही था, बेटा 1 था, लेकिन बेटा 1 जब रहता है तो यहाँ पे 18.3 ही दिखाता है, 2 रहेगा तभी भी 18.3 दिखाएगा, जब 18.3 आ जाएगा तभी भी 18.3 ही दिखाएगा। तो यहाँ पे कैपेसिटी जो है 256 GB इस iPhone की, अवेलेबल फ्री स्पेस था 191.83 GB, यानी कि 192 पकड़ लो। मोडेम फर्मवेयर था अपडेट करने से पहले 1.40.02। अपडेट करने से पहले का जो बिल्ड नंबर था उसके एंड में ई हमको देखने मिल रहा था, और अपडेट करने के बाद यहाँ पे 18.3 ही है क्योंकि Beta 2 आ चुका है। 191.09 GB है, तो यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस थोड़ी सी कम हो गई और नया modem फर्मवेयर 1.40.03 हमको यहाँ पे देखने मिल रहा है। अब यहाँ पे जो अवेलेबल फ्री स्पेस है वो जो थोड़ी कम हुई है, वो थोड़ी मतलब एकदम थोड़ी भी नहीं है, चलो 800 MB के आसपास है। वो क्यों कम हुई है आगे फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे हम। इस वाले अपडेट का जो बिल्ड नंबर है उसके एंड में हमको डी नजर आ रहा है, यानी कि 2 से 3 और बेटा वर्जन जो है हमको इस वाले अपडेट के देखने मिलेंगे। उसके बाद फाइनल स्टेबल वर्जन देखने मिलेगा। और ये अपडेट काफी बेहतर भी है 18.2 की सीरीज के मुकाबले, वो जो सीरीज चल रही है iOS की, क्योंकि इसमें हीटिंग इशू और भी कम है। तो ये अपडेट जो है इसका इंतजार मुझे तो डेफिनेटली रहने वाला है जब इसका फाइनल वर्जन आएगा उसका। इस अपडेट में क्या कुछ नया है वो चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने कैलकुलेटर ऐप ओपन किया है। इस फोन पे iOS 18.2.1 जो है वो चल रहा है, इस पे 18.3 beta 2 चल रहा है। 1 इंटू हम यहाँ पे 2 करते हैं और रिजल्ट देखते हैं तो यहाँ पे 2 आता है। फिर इक्वल टू करेंगे तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि 4 आ गया, लेकिन यहाँ पे कोई रिजल्ट में चेंज नहीं है। फिर से यहाँ पे इक्वल टू दबाते रहूंगा तभी भी कोई चेंज नहीं है, लेकिन यहाँ पे आप देखते हैं तो ये इक्वल टू दबाने में 2 इंटू टू हो गया है। फिर एक और बार इक्वल टू दबाऊंगा तो 4 इंटू टू हो जाएगा, मतलब इंटू टू जो है वो अगर मुझे करते जाना है मल्टीप्लाइड बाय 2 तो मैं यहाँ पे इक्वल टू इक्वल टू दबा के वो कर सकता हूँ। और ये 2 के लिए नहीं है, मतलब किसी भी नंबर के लिए। जैसे हम यहाँ पे 9 इंटू एट अगर करते हैं तो यहाँ पे इसका रिजल्ट आता है 72, लेकिन 72 इंटू एट कितना है तो फिर 576। तो ये एक छोटा सा चेंज है जो कैलकुलेटर में होना चाहिए था, तो एप्पल ने इस वाले अपडेट में वो चीज किया है। इमेज प्लेग्राउंड के बारे में मैंने आपको लास्ट टाइम ही बताया था कि थोड़ा सा रिजल्ट जो है डिफरेंट आ रहा है जो पुराने वर्जन है 18.2 के उसके मुकाबले। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो भी मैंने इमेज प्लेग्राउंड में बनाया है वो आपको नजर आ रहा है। और यहाँ पे पहले मुझे वो अफ्रीकन दिखा रहा था, अभी थोड़ा सा साउथ इंडियन दिखा रहा है। तो इस टाइप का जो है चेंज आ रहा है। हो सकता है आपके साथ भी ऐसा कुछ हो या ना हो, तो आप मुझे बता सकते हैं कॉमेंट करके। तो यहाँ पे मैं अपनी फोटो जो है लेके आ जाता हूँ। अभी आप देखेंगे तो फोटो जो है इस टाइप की दिखा रहा है। अभी मुझे और चेंज नजर आ रहा है जो इसमें मुझे लास्ट टाइम देखने मिला था उसके मुकाबले हम चेक भी कर लेंगे एक बार। यहाँ पे मैं विंटर हॉलीडेज का डाल देता हूँ, फायरवर्क्स डाल देता हूँ, देखते हैं क्या रिजल्ट जो है ये निकाल के हमको देता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो है रिजल्ट इस टाइप का कुछ निकाल के मुझे दे रहा है। अब यहाँ पे हम डन पे टैप करते देखते हैं ये फोटो जो लास्ट टाइम हमने इमेज बनाई थी उससे मैच करती है या नहीं करती है। तो इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं आपके पहले, एकदम पहले जो है इस टाइप की ये मेरी फोटोज बना रहा था, हेयर जो है पूरा इस टाइप का उसने रखा था, बाद में फोटो में चेंज आया, ऐसा कुछ इमेज जनरेट करने लगा और अब जाके जो है लास्ट टाइम जब मैंने चेक किया था तो इस टाइप की देखिए फोटो बना रहा था और इस टाइप की बना रहा था, लेकिन अब जो है थोड़ा सा और स्लाइटली डिफरेंट लग रहा है और बाल पहले जैसे हो गए, मतलब एकदम ज्यादा कर ली। तो हो सकता है ये जो है इसके अंदर कुछ चेंजेस एप्पल कर रहा है बैक एंड पे, लेकिन अभी भी परफेक्ट तो नहीं बोलूंगा, लेकिन ठीक है, अच्छा है और रिजल्ट काफी सारे इसमें यूनिक आप निकाल सकते हैं। इस वाले अपडेट में iOS 18.3 के अंदर खासतौर पे एक नया फीचर आने वाला है, मोबाइल डिवाइस मैनेजमेंट MDM जो होता है, जो कंपनीज है, जो डिफेंस है, बहुत सारी जो गवर्नमेंट के बॉडीज है, वो अगर अपने एम्प्लॉइज को अपनी तरफ से iPhone देते हैं और उसमें मोबाइल डिवाइस मैनेजमेंट जो है वो लगा कर देते हैं ताकि वो उसको मैनेज कर सके उनके फोन को। तो यहाँ पे एक ऑप्शन अब एप्पल देने वाला है इस वाले अपडेट के अंदर कि सैटेलाइट कम्युनिकेशन, आपको पता ही है ना सैटेलाइट कनेक्टिविटी होता है अभी जो जितने भी लेटेस्ट iPhone है उसमें, तो वो चीज को आप डिसेबल कर पाएंगे। तो MDM वालों के लिए ये अच्छी न्यूज है ताकि कुछ भी अगर उनका सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है, कुछ डिफेंस है, सिक्योरिटी है कंट्री का, तो उसमें काम करने वाले लोग या अगर उनका एम्प्लॉयर चाह रहा है कि उन पे नहीं चले सैटेलाइट कम्युनिकेशन उनके डिवाइसेस पे, तो वो डिसेबल उसको कर सकता है। अब यहाँ पे क्या क्या Bugs इसमें फिक्स हुए वो चेकआउट करते हैं। फीडबैक एप्लीकेशन हमने ओपन कर लिया है, तो यहाँ पे देख सकते हैं जेनमोजी में एक रिजॉल्व इश्यूज है जहाँ पे जेनमोजी एक पर्सनलाइज्ड आप डेवलप नहीं कर पा रहे थे, जनरेट नहीं कर पा रहे थे without selecting a different person first, तो ये सॉल्व कर दिया एप्पल ने। हेल्थ किट से रिलेटेड यहाँ पे जो है एक रिजॉल्व इशू है। राइटिंग टूल्स में जो है यहाँ पे रिजॉल्व इशूज है। बाकी जो अनरिजॉल्व इशूज है, जो Bugs अभी भी मौजूद है यहाँ पे, उसके बारे में एप्पल ने यहाँ पे कोई भी मेंशन नहीं किया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मुझे अजीब लगा कि ये चीज होनी चाहिए थी इसके अंदर कि क्या कुछ Bugs अभी भी है, उसका वर्क अराउंड क्या है क्या नहीं है, तो उसके बारे में ज्यादा कुछ यहाँ पे मेंशन नहीं किया हुआ है। तो हो सकता है अभी तक छुट्टी के मूड में ही है एप्पल के एम्प्लॉइज और फटाफट जो है ये अपडेट उन्होंने रिलीज कर दिया। अभी छुट्टी का जो मूड है उनका बना हुआ उससे बाहर अभी आए नहीं है। जैसे हम लोग भी नहीं आते, अगर लंबी छुट्टी मिल जाती है हमको तो नेक्स्ट टाइम में भी वो लोग यहाँ पे अपडेट इसको करेंगे। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं हेल्थ किट से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे health kit authorization granted by user for a data type might not persist resulting in the app being unable to access data potentially prompting the user again. मतलब जैसे HDFC का वो ऐप है जो इंडिया गेट्स मूविंग ऑफर में एप्पल वॉच अगर आपने ली है, बार बार आपको प्रॉम्प्ट करेगा अगर ये अपडेट पे आप हो तो कि आप एक्सेस दो एक्सेस दो, तो वो चीज यहाँ पे है, वो एक इशू यहाँ पे एप्पल ने सॉल्व किया है। तो ये वाले अपडेट में वो फिक्स हो गई है। और राइटिंग टूल से रिलेटेड जो फिक्स हुआ है, for third party apps adopting writing tools for API on iOS, if the first responder is not a UI view it will not be able to use the complete inline experience. तो ये भी इशू जो है यहाँ पे सॉल्व कर दिया गया है जो लोग एपीआई यूज करते हैं ऐप डेवलप करने के लिए राइटिंग टूल्स का इस्तेमाल करके। अब Battery की बात करें तो यहाँ पे हम एक ही चीज चेक कर पाएंगे, बेटा वर्जन है अभी और अभी हम क्योंकि स्टेबल वर्जन पे ज्यादा ध्यान देते हैं तो यहाँ पे हम चेक करते हैं Battery हेल्थ। Battery हेल्थ कितनी है, 100% है, साइकिल काउंट 24 है। मेरा 16 प्रो मैक्स है, उसका साइकिल काउंट 95 96 पे पहुंच चुका है। वो मेरा प्राइमरी iPhone है, ये तो मैं जो है दूसरे ऑफिस के पर्पसेज और बेटा टेस्टिंग के लिए मैं इस्तेमाल अभी फिलहाल कर रहा हूँ। ये भी मैंने लेके रखा है 16 प्रो, ताकि जो लेटेस्ट अपडेट्स है दोनों पे आपको देखने मिलते रहे। बाकी यहाँ पे इसके ऊपर मैं ज़्यादा कुछ इस्तेमाल नहीं करता, इसलिए Battery लाइफ के बारे में डिस्कस नहीं कर पाऊंगा। लेकिन Battery लाइफ हम जब स्टेबल वर्जन आता है तो हमारे प्राइमरी फोन पे चेक करते ही है। बाकी यहाँ पे हीटिंग इशू जो है काफ़ी कम है इस वाले अपडेट में, और इमेज प्लेग्राउंड वगैरह भी मैंने अभी यूज़ किया तो हीटिंग जो है ना के बराबर है। इस वजह से यहाँ पे Battery लाइफ आपको बेटर ही देखने मिलेगी 18.2 या 18.2.1 के मुकाबले। Performance ओवरऑल काफ़ी अच्छा लगा मुझे, डिसेंट है, कोई भी ग्लिच या लैग वगैरह देखने नहीं मिल रहा है। अगर मैं यहाँ पे मल्टीटास्किंग करने की कोशिश करूँ या रिसेंट ऐप्स चेक करूँ तो सारी चीज़ें स्मूथ जो है काम कर रही है। तो बस यहाँ पे benchmarks हम एक बार चेक कर लेते हैं ताकि हमको पता चल जाए कि कुछ इसमें एप्पल ने गड़बड़ तो नहीं की है। Three five three four eight eight three four ये लास्ट टाइम का स्कोर था और अभी का स्कोर जो है three five six seven eight eight nine eight है। तो ऑलमोस्ट जो है ये सिमिलर ही स्कोर कर रहा है जितना लास्ट टाइम किया था। थोड़ा सा यहाँ पे मल्टी कोर स्कोर में छोटा सा इंप्रूवमेंट भी है। जीपीयू का स्कोर देख लेते हैं तो जीपीयू की हिस्ट्री में चलते हैं और पिछला था thirty two seven four seven और आज का है thirty three thousand seventy seven. तो अच्छी बात है, थर्टी थ्री थाउजेंड की रेंज जो है ये पार करने लग गया। फिर से बीच में थर्टी थ्री पे था, फिर थर्टी टू पे आया था, अभी थर्टी थ्री पे आ गया, तो ये भी एक अच्छी बात है। हालांकि बहुत ज्यादा कोई नंबर्स का यहाँ पे फर्क नहीं, तीन सौ चार सौ पॉइंट का ही फर्क है। network और Storage ये दोनों चीजें जो है उसके बारे में डिस्कस करते हैं क्योंकि थोड़ा सा चेंज आया है इसके अंदर। Storage घटी है, हमेशा हमने देखा है कि बढ़ती है, क्यों घटी है थोड़ा सा चेक करने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि जो सिस्टम डेटा है वो थोड़ा सा ज्यादा नजर आ रहा है, नीचे चेक कर लेते हैं तो ये nine point one one G B है। ये क्या है, फ्लक्चुएटिंग रहता है, ज्यादा भी आता है कम भी आता है। प्राइमरी जो मेरा iPhone है उस पर वन जीबी रहता है, one point zero seven GB आपको पता ही है, लेकिन इस पे जो है नौ जीबी के आसपास चला गया। इसकी वजह से हो सकता है यहाँ पे जो ओवरऑल फ्री स्पेस है वो थोड़ी सी कम हो गई होगी, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर थोड़ा यूज करूंगा मैं इसको तो यहाँ पे सब चीजें जो है सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे कोई डिफिकल्टी मुझे नजर नहीं आ रही, इसके अंदर मुश्किल नहीं है। आठ सौ नौ सौ एम बी कम होना बढ़ना not a big deal. और यहाँ पे अगर हम network Performance की बात करें तो देखिए अभी तो अपडेट इंस्टॉल किया है, चेक ही नहीं किया ज़्यादा कुछ, लेकिन एक आध कॉल मेक करके हम देख ही लेते हैं, हमको पता चल जाता है कि यहाँ पे कोई इशू लग रहा है या नहीं लग रहा है। लेकिन फिर भी टेस्ट करना तो काफ़ी दिनों तक करना चाहिए, ऐसे फटाफट देखकर आपको नहीं बताया जा सकता। लेकिन नया मोडेम फर्मवेयर है, हो सकता है यहाँ पे काफ़ी सारे प्रॉब्लम इसमें एप्पल सॉल्व करे, क्योंकि 18.2.1 में भी मैंने देखा है और मैं इसका रिव्यू जल्दी लेके आने वाला हूँ आप लोगों के लिए कि इसके अंदर network से रिलेटेड इशूज आना अब शुरू हो गए हैं और इसमें कॉल ड्रॉप कॉल फेलियर भी थोड़ा बहुत नजर आ रहा है। कॉल लग जाता है लेकिन बीच में कॉल फेल होता है, तो ये एक इशू है। देखेंगे इसके अंदर ऐसा कुछ आता है या नहीं आता है। Upcoming Updates क्या कुछ हमको देखने मिलेंगे, तो बेटा थ्री जो है वो अगले हफ्ते आ सकता है, क्योंकि अभी हमारा जो वापस एप्पल के अपडेट का सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। बाकी इसके अलावा कोई अपडेट अभी रिसेंट में नजर नहीं आ रहा है आता हुआ। iOS 18.3 beta 2 क्या आपको अपडेट करना चाहिए? अगर आप बेटा वन पे हो तो जरूर करना चाहिए, क्योंकि बेटा वन पे रह के करोगे भी क्या, इस पे चले जाओ, बेटा टू बेटा थ्री, फिर आरसी वर्जन जब भी आए बेटा फोर के बाद बेटा फाइव के बाद उस पर चले जाना, उसके बाद स्टेबल वर्जन में रहना तब रह सकते हैं। मतलब मुझे पूछ रहे हैं इस पे हम आ गए हैं, आप स्टेबल पे कैसे जाए? अब स्टेबल पे जाने की जो है मशक्कत मत कीजिए, आप इस पे रहिए, ये भी बहुत स्टेबल अपडेट है, इनफैक्ट स्टेबल वाले से ज्यादा स्टेबल अपडेट है। यही थी कहानी दोस्तों iOS 18.3 beta 2 की। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आएगा लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.